जब आप ऑनलाइन अपना केस रजिस्टर करेंगे तो उसका
सलाम वालेकुम मुझे ख्वाहिश मुझे वो अरबी ज़्यादा माफ़ी मालूम है।
जैसे आपका कफील रहेगा और वो कोर्ट की तरफ से एक बंदा रहेगा और आप रहोगे। आपके केस में क्या कुछ हुआ, क्या डिसीजन हुआ, जो आप चाहते तो हुआ, आपके पक्ष में डिसीजन हुआ या कि आपके कफील के पक्ष में डिसीजन हुआ। हेलो दोस्तों, तो कैसे हैं आप सब। एक बार मैं सऊदी लेबर कोर्ट गया था तो वहाँ का एक वीडियो अपलोड किया था अपने चैनल पे, तो काफ़ी सारे सवाल आए हैं लेबर कोर्ट से रिलेटेड। तो आज सभी सवालों के जवाब मैं दूंगा। हो सकता है आपके भी कोई सवाल हो जिसका जवाब मिल जाए आपको और आपका काम हो जाए। सऊदी लेबर कोर्ट की तरफ से आज मैं कुछ बातें हैं जो कि आप लोगों के सामने रखने वाला हूं और सारे सवाल के जवाब भी मिलेगा। तो वीडियो लास्ट तक जरूर देखना। हमारे चैनल पे नए हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। तो जैसे ही आप लेबर कोर्ट जाएंगे तो डायरेक्ट आपको लेबर कोर्ट में एंट्री नहीं मिलेगा। जी हाँ दोस्तों, डायरेक्ट एंट्री नहीं मिलेगा। उसके लेफ्ट राइट हैं ऑफिस छोटे छोटे बने रहते हैं जहां पे आपको ऑनलाइन अपना केस सबमिट करना पड़ता है। ये चीज़ें मैं उस वीडियो में भी बताया था। और इसका फीस है स्टार्टिंग में 120 रियाल। जब आप ऑनलाइन अपना केस रजिस्टर करेंगे तो उसका 120 रियाल लगेगा और उसके बाद में 24 घंटे के अंदर आपके मोबाइल में एक मैसेज आएगा। वही मैसेज लेकर फिर आप उसी ऑफिस में दोबारा जाएंगे तो फिर से आपसे 50 रियाल लिया जाएगा। यानी पहले 120 रियाल, दोबारा 50 रियाल। उसके बाद में अगर जो फिर आप जाते हैं तीसरी बार, चौथी बार, तो आपसे 30-30 रियाल चार्ज किया जाएगा। ये क्यों चार्ज किया जाता है, देखिए, जब अपना केस आप सबमिट कर देंगे ऑनलाइन, उसके बाद 120 रियाल ले लिया जाएगा। उसके बाद में जब 24 से 48 घंटे में आपके मोबाइल पे मैसेज आएगा, यानी ऑनलाइन बात करने के लिए वीडियो कॉल हो या ऑडियो कॉल, जैसे आपका कफील रहेगा और वो कोर्ट की तरफ से एक बंदा रहेगा और आप रहोगे, तो तीनों लोग मिलकर जब ऑनलाइन बातें करेंगे उसके लिए 50 रियाल लेगा। और उसके बाद में फिर जब जो बातें रहेंगी वो हो जाएगी, फिर दोबारा जब आना पड़ेगा आपको, यानी फिर से मैसेज आएगा, कोई ओटीपी आएगा, कोई नंबर आएगा, जो भी रहेगा। तो तीसरी बार जब आना पड़ेगा आपको तो उस वक्त सिर्फ 30 रियाल इसलिए लेते हैं क्योंकि कोई पेपर रहता है निकलवाना पड़ता है, यानी आपके केस में क्या कुछ हुआ, क्या डिसीजन हुआ, जो आप चाहते तो हुआ, आपके पक्ष में डिसीजन हुआ या कि आपके कफील के पक्ष में डिसीजन हुआ, ये सब पेपर एक ओटीपी आएगा, उस, उसी ओटीपी को आप ऑफिस में दिखाएंगे तो वो पेपर निकाल के देगा, जो कि सारे डिसीजन उसी पेपर में लिखे रहेंगे। तो ये ज़रूरी नहीं है दूसरी बार या फिर तीसरी बार में आपका फैसला हो जाए और डिसीजन आपके पक्ष में ही हो। ज़्यादा टाइम केस में इसलिए लग जाता है, जैसे आपको अगर जो नकल कफाला चाहिए और आपका कफील देना नहीं चाहता है तो इस सब मामले में ज़्यादा टाइम लग जाता है। और दूसरी बात, अगर जो आपके कफील का वास्ता है उसमें भी ज़्यादा टाइम लग जाएगा। अगर जो आपको एग्जिट जाना है या सऊदी अरब में नहीं रहना, काम नहीं करना, तो आपको तीन से चार दिन या हफ्ते दिन के अंदर अंदर कंफर्म हो जाएगा। लेकिन हाँ, शर्त यही रहेगा कि आपको अपना टिकट लगाकर जाना पड़ेगा, यानी टिकट का पैसा आपका अपना रहेगा। तो इसमें ज़्यादा जल्दी यानी जल्द से जल्द काम हो जाता है और एग्जिट लग जाता है। आपका कफील ही लगा के देगा, जो कि labour court वाले ही बोलेंगे लगा के देने के लिए, ताकि आप सऊदी अरब से जा सको और टिकट आपका अपना रहेगा। लेकिन अगर जो नकल कफाले के लिए आप अप्लाई करते हो तो उसमें भी टाइम लगेगा। कोई केस अगर जो आप करते हैं तो उसमें भी टाइम लगेगा, महीना, डेढ़ महीना, दो महीना, कुछ नहीं कहा जा सकता कितना टाइम लगेगा। और अगर जो आपका सैलरी वगैरह है तो वो भी थोड़ा जल्दी ही काम हो जाता है, यानी तीन से चार सुनवाई में आपका काम हो जाता है। लेकिन हाँ, एक एक अपॉइंटमेंट मिलने पर हफ्ता दिन भी जाता है, दस पंद्रह दिन भी जाता है और तीसरे चौथे दिन भी हो जाता है काम। तो ये सारी बातें हैं। और पैसे के मामले में तो आप सबको बता दिया, जैसे कि 120 रियाल, फिर 50 रियाल, फिर 30 रियाल करके लेंगे। लेकिन आपका एक ही ऑफिस में काम होगा तब जाके इस हिसाब से लगेगा, और वरना आप अगर जो दूसरे दूसरे ऑफिस में जाएंगे तो फिर स्टार्टिंग से ही पैसा लगेगा, ज़्यादा ही पैसा यानी आपसे ले लिया जाएगा। Saudi labor court है, ये मुरसलात में है, जस्ट मोबाइल शॉप, जो एक लाइन से मोबाइल शॉप है जस्ट उससे पहले, यानी मलिक अब्दुल अजीज रोड पे है मुरसलात में। तो अगर जो किसी भाई को नहीं मालूम है और वो जाना चाहते हैं, लोकेशन चाहिए, तो मेरा इंस्टाग्राम आईडी डिस्क्रिप्शन में है, आप वहां से हमें कांटेक्ट कीजिए। एम डी रहीम फाइव करके है। कोई भी सवाल है और मेरे से अगर जो कुछ हो सकता है तो ज़रूर मैं हेल्प करूंगा। और मेरा यही कहना है भाई, जैसे मैं हूँ वैसे आप लोग भी हैं, परदेश में हैं, अपना घर फैमिली सब कुछ छोड़ कर आए हैं। तो अगर जो आ गए हैं तो दो बात सब्र करके, कुछ बातें बर्दाश्त करके कुछ समय ज़रूर गुजार लें, ताकि जो पैसा लगा कर आए हैं वो डूबे ना और आपका रास्ता बने रहे, यानी घर वाले भी खुश रहें और आपका सैलरी बराबर आता रहे। भले ही दो बात बर्दाश्त ही क्यों ना करना पड़े, क्योंकि अगर जो सब्र करने से कुछ काम हो जाते हैं तो सब करना अच्छी बात है। ऐसा नहीं है कि अगर जो आपको अठारह सौ में बुलाया गया है और पंद्रह सौ मिल रहे हैं तब उससे लड़ाई झगड़ा करें, केस करें, उससे क्या लाभ होगा? कुछ नहीं। हाँ, आपको नहीं काम करना है तो आप दो साल के जगह एक साल या फिर एक साल के जगह पे छः महीना कर काम करके अपना पैसा निकाल कर जो लगा कर आए हैं, फिर आप प्यार और मोहब्बत से बातें करके कुछ इमरजेंसी, कुछ ज़रूरत बता के आप यहाँ से जा सकते हैं। तो इससे ये होगा कि आपका पैसा लगाया हुआ भी निकल जाएगा और भाग दौड़ करके केस भी नहीं करना पड़ेगा और आपको परेशानी भी नहीं होगी। तो क्योंकि ये अपना देश नहीं है भाई, आप लोग समझ सकते हैं, हम लोग आए हैं दो पैसा कमाने के लिए। तो उम्मीद है मेरी बातें आप लोग को शायद कुछ समझ में आ रही हो। तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और कोई सवाल है तो कमेंट में आप हमसे पूछ सकते हैं और इंस्टाग्राम आईडी डिस्क्रिप्शन में आप वहां से हमें डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली।